Welcome to the online session of Habib Classes. Carbon and its compound का ये सेकंड सेशन है। इस सेशन में आज हम मैच the following और assertion reason type questions को देखेंगे। इसमें भी हम लोग जब मैच the following बनाते हैं तो इसमें भी देखेंगे कि कैसे हम क्विकली अननोन कंटेंट को भी, जो अननोन क्वेश्चंस है उसको भी कैसे एलिमिनेट करके डायरेक्टली कम टाइम में सॉल्व कर सकते हैं। तो आते हैं सबसे पहले क्वेश्चन पर। पहला क्वेश्चन है, इसमें मैच करना है ए को बी से, कॉलम 1 और कॉलम 2, और इधर ऑप्शंस दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन चूज करना है ए, बी, सी और डी। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि which one is known to me. First one is the halogenation. Halogenation हमको पता है कि हैलो जो है वो क्या है, एक ग्रुप है पीरियोडिक टेबल का जिसमें क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और फ्लोरीन वगैरह आते हैं। तो हैलो जैसी दिखता है तो मतलब ये कि मेरे दिमाग में आना चाहिए कि क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन अगर कहीं पर दिख रहा है और फ्लोरीन, तो उसको हम पहले टिक आउट करें। तो अगर इसमें देखें तो इसमें पहला है कि पहला जो ए है वो क्लोरीन से मिल रहा है, यहाँ पर हमको क्लोरीन दिख रहा है, मतलब कि क्लोरीन इसमें है। और ए का एक दूसरा वाला पार्ट है क्यू वाला, जिसमें HI और HiO3 दिख रहा है, जो कि इसमें भी क्या है, आयोडीन है। इन्हीं दोनों को ध्यान में रखते हुए हम ऑप्शंस को टिक आउट करेंगे। तो ए का मेरे पास जो आंसर दिख रहा है वो Q और R के फॉर्म में दिख रहा है, या तो Q होगा या तो R वाला होगा, बाकी जो है उसको हम कट कर देंगे। तो सबसे पहला ऑप्शन देखते हैं ए में Q और R है, मतलब कि ये वाला ऑप्शन मेरे लिए कुछ हद तक सही माना जाएगा क्योंकि इसमें Q और R दोनों दिख रहा है। बी ऑप्शन देखते हैं, बी में सिर्फ और सिर्फ बी में Q और S है, जो S वाला पार्ट है वो फ्यूमिंग नाइट्रिक एसिड का, और फ्यूमिंग नाइट्रिक एसिड जो है वो क्या है, हैलो के ग्रुप में नहीं आता है। तो ये तो ऐसी कट हो गया मेरे लिए, इसको मैंने एलिमिनेट कर दिया। इसमें R है, मतलब कि ये वाला भी मेरा करेक्ट जा सकता है। और मेरे पास ऑप्शन डी है, इसमें Q तो है साथ ही साथ P भी है, और P में क्या है, SO3 और कॉन्क H2SO4 है, जो कि मेरे ऑप्शन के हिसाब से क्या है वो गलत है। तो मेरे पास दो ऑप्शन मिलता है, that is the power of elimination, कि मैंने क्या किया, दो को ऐसे एलिमिनेट कर दिया सिर्फ एक क्वेश्चन को पढ़कर, बाकी मैंने अभी तीन क्वेश्चन देखा भी नहीं है। ये जो है एलिमिनेशन वो काफ़ी कारगर होता है ऐसे सिचुएशन में जब हम लोग क्या करते हैं, ऑप्शंस को जब मेरे पास हम एज अननोन देखते हैं कि मेरे पास और भी जो पार्ट्स हैं वो मेरे लिए अननोन है।
अब यहाँ पर जब मेरे पास 50-50 बचा, मतलब कि या तो मेरे पास ऑप्शन ए सही होगा या तो ऑप्शन सी सही होगा। अब नेक्स्ट आते हैं ब्रास के ऊपर कि क्या ब्रास के बारे में हम क्या जानते हैं, ब्रोंज के बारे में क्या जानते हैं, मैग्नेलियम के बारे में क्या जानते हैं। ये मैग्नेलियम जो है वो मेरे लिए बिल्कुल अननोन है। कैसे अननोन है? क्योंकि हम लोग अभी तक बुक में देखे नहीं है मैग्नेलियम को कि मैग्नेलियम क्या है, क्या चीज़ है। तो जब हम इसको देखेंगे तो मेरे पास बचता है ब्रास और ब्रोंज। अब ब्रास और ब्रोंज के बारे में हमको पता है कि ब्रास और ब्रोंज जो है ये एलॉय है, और ऐसे for your knowledge magnesium is also an alloy, it is an alloy of aluminium. तो जब हम इसको देखते हैं तो हमको ये दिखता है कि ए वाला तो मेरे पास Q और R वाला ऑप्शन के साथ आ रहा है, तो इसमें तो Q है नहीं, सिर्फ R है, तो ये वाला तो थोड़ा सा देर के लिए डाउट आता है कि हेलोजिनेशन हम लोग कल देखे थे सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में, कल के क्लास में हमने देखा था सब्स्टिट्यूशन में कि सब्स्टिट्यूशन में क्या है कि सब्स्टिट्यूशन जो है उसको हम लोग हेलोजिनेशन भी कहते हैं, क्योंकि वहां पर हम लोग क्या कर रहे थे कि हाइड्रोजन को रिमूव कर रहे थे किससे, क्लोरीन से। और यहाँ पर भी ऐसी कुछ दिखने को मिल रहा है कि हाइड्रोजन जो है वो डिस्प्लेस होता हुआ दिख रहा है। तो ये it is we can say it is also a part of what, it is also part of halogenation. लेकिन जब हम ब्रास और ब्रोंज की बात करते हैं तो ब्रास और ब्रोंज में क्या है कि एक कॉमन सा चीज़ है कि जब हम लोग ब्रास की बात करते हैं तो ब्रास को अगर हम एस के फॉर्म में देखते हैं, एस यहाँ पर अगर ए ऑप्शन में आते हैं, ए का जो बी है वो एस है और यहाँ पर सी जो है वो पी और एस है, और पी और एस को देखते हैं, पी में SO3 है और एस में फ्यूमिंग नाइट्रिक एसिड है। इससे भी बहुत ज़्यादा हम कंक्लूड नहीं कर पा रहे हैं कि ऑप्शन ए मारे या ऑप्शन सी टिक करे, और सी वाला ऑप्शन जो है वो पी और क्यू है, और ऑप्शन सी और सी ऑप्शन सी में देखेंगे तो पी आर क्यू दिखता है, तो पी ब्रोंज का पी और क्यू, क्योंकि जब ब्रोंज बनाते हैं तो ब्रोंज में आयोडीन का कोई यूज नहीं है, तो मतलब कि एक तो ये साफ साफ दिख रहा है कि जिसमें सी में क्यू दिख रहा ऑप्शन ये वाला नहीं होगा। तो ये कॉमन सेंस से हम लोग क्या कर सकते हैं, एलिमिनेट कर सकते हैं अननोन को। तो आंख बंद कर कर हम अगर ऑप्शन ए को टिक करेंगे तो मेरा ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट जाएगा। हम बाकी के बारे में नहीं भी जान रहे तो हम लोग सिंपली एलिमिनेट करके इस क्वेश्चन को बना सकते हैं। मैच the following banana elimination से और भी ज़्यादा आसान हो जाता है जब मेरे पास ऑप्शंस होते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। सेकंड आते हैं, अब आते हैं assertion reason type questions में। हम लोग assertion रीजन को कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हम लोग assertion और रीजन को समझने के लिए एक थोड़ा सा नट शेल में समझ लेते हैं कि assertion और रीजन को नट शेल में हम लोग ऐसे समझें कि assertion को एज अ स्टेटमेंट लें।
अगर इसको as a statement लेते हैं, ठीक है, तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, स्टेटमेंट को देखते हैं whether the given statement is correct और not. Statement या तो सही होगा या तो गलत होगा। और रीजन को भी अगर हम एज ए स्टेटमेंट लें तो स्टेटमेंट के फॉर्म में अगर रीजन को लेते हैं तो यहाँ पर भी क्या दिखेगा कि स्टेटमेंट या तो क्या होगा, करेक्ट होगा या तो इनकरेक्ट होगा। तो सेम हम assertion रीजन को बनाने के लिए क्या करते हैं कि या तो हम स्टेटमेंट को देखते हैं कि स्टेटमेंट मेरा करेक्ट है या इनकरेक्ट है। तो जब स्टेटमेंट के करेक्ट और इनकरेक्ट की बात करते हैं तो हमें साफ साफ दिख जाता है कि जब हम स्टेटमेंट को करेक्ट या इनकरेक्ट करते हैं तो उस कंडीशन में मेरे पास क्या होगा कि हम एक चीज़ तो ऑप्शन ए को छोड़कर, ऑप्शन ए को assertion रीजन को छोड़कर जिसमें ये दिखा रहता है कि assertion is correct and reason is correct and reason is also the correct explanation of assertion, इसको छोड़कर बाकी का जो ऑप्शन है तीन उसको हम करेक्टली बना सकते हैं, ठीक। और उसके बाद फिर हम ए को बनाने का भी हम एक स्ट्रांग मेथड बताएंगे कि हम ए को कब टिक करेंगे कि assertion भी सही है, रीजन भी सही है और रीजन जो है वो assertion को करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है। इस चीज़ को भी हम समझेंगे assertion रीजन में। सबसे ज़्यादा मिस्टेक्स बच्चों को बनाने में assertion reason type questions में ही होता है, वो जनरली मिस्टेक्स करते हैं assertion reason types को बनाने में। तो assertion reason types को बनाने के लिए सिंपल सा मैंने मेथड बताया कि सबसे पहले हम इसको एज ए स्टेटमेंट समझें, स्टेटमेंट का रूप दे कि ये जो भी assertion और रीजन है वो क्या है, एक स्टेटमेंट है, और बाद में हम उसको assertion और रीजन के फॉर्म में लिखेंगे। तो सबसे पहले एक स्टेटमेंट के रूप में देखते हैं कि first statement is that carbon shows maximum catenation property in the periodic table. What is the catenation property? सबसे पहले कैटिनेशन प्रॉपर्टी को जान लेते हैं, उसके बाद फिर हम समझेंगे कि carbon जो है वो मैक्सिमम कैटिनेशन प्रॉपर्टी क्यों शो करता है। कैटिनेशन प्रॉपर्टी जो है ये एलिमेंट का वो प्रॉपर्टी है जिसमें हम एक एलिमेंट जो है वो खुद से ही क्या करता है, आपस में कंबाइंड कर कर compound का फॉर्मेशन करता है। फर्स्ट वन is के catenation is that property of the element that helps to combine within the atom, within its own atom. Catenation एक ऐसा प्रॉपर्टी है जिसमें क्या हो रहा है, एलिमेंट जो वो खुद आपस में क्या कर रहे हैं, कंबाइन कर रहे हैं। अब जब आते हैं carbon के ऊपर, तो carbon का अगर हम देखें तो carbon का जो एटॉमिक नंबर है वो है 6, मतलब कि जब हम इसको देखते हैं तो वो ब्रेक होता है 2 और 4 में, मतलब 4 जो है वो आउटरमोस्ट शेल में carbon के इलेक्ट्रॉन है। तो जब carbon के आउटरमोस्ट शेल को देखते हैं तो उसमें 4 इलेक्ट्रॉन है। अब ये 4 इलेक्ट्रॉन ना ही वो क्या कर सकता है, किसी को दे सकता है, ना ही वो किसी से 4 इलेक्ट्रॉन ले सकता है। ऐसे करने में क्या होगा, बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी। इस वजह से क्या है ना, carbon जो है वो पीरियोडिक टेबल में एक ऐसा एलिमेंट है जिसका कैटिनेशन सबसे ज्यादा होता है। कैटिनेशन का मतलब समझ में आ गया कि एक ऐसा compound जो क्या करता है कि एक ऐसा एलिमेंट जो कि आपस में ही अपने खुद से क्या करता है, कंबाइन करता है, खुद से कंबाइन करके क्या करता है, नंबर ऑफ कंपाउंड्स का फॉर्मेशन करता है, ठीक। तो ये जो स्टेटमेंट है वो स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है, ठीक। अब आते हैं रीजन के स्टेटमेंट को देखते हैं। रीजन के स्टेटमेंट कहता है carbon has a small size thus form strong carbon carbon bond. अब ये है कि carbon जो है वो छोटा है, छोटे स्मॉल का है चूंकि एटॉमिक नंबर 6 है, ठीक, और एटॉमिक नंबर 6 है तो इसका साइज भी काफी छोटा है, और इसकी वजह से क्या कहता है carbon carbon के बीच में क्या होता है, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनाता है। स्ट्रॉन्ग बॉन्ड यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ कैटिनेशन प्रॉपर्टी को लेकर बता रहे हैं, ठीक। अब कैटिनेशन प्रॉपर्टी की अगर बात करते हैं तो कैटिनेशन और भी एलिमेंट है जो शो करते हैं, जस्ट लाइक सल्फर, सल्फर भी क्या होते हैं, कैटिनेशन प्रॉपर्टी को शो करता है। फास्फोरस, फास्फोरस भी क्या करता है, कैटिनेशन प्रॉपर्टी को शो करता है। तो सल्फर हो गया, फास्फोरस हो गया, ये भी carbon हो गया, ये सारे कैटिनेशन प्रॉपर्टी को शो करते हैं। लेकिन carbon का जो compound है वो बहुत ज्यादा है, इसीलिए तो इसको हम लोग एक अलग ब्रांच में ही पढ़ते हैं जिसको हम लोग ऑर्गेनिक केमिस्ट्री कहते हैं। तो अलग ब्रांच में पढ़ने का रीजन यही है कि carbon जो है वो बहुत न्यूमरस नंबर ऑफ compound बनाता है because of the catenation, और ये इसीलिए पॉसिबल हो पाया because of its small size, मतलब कि रीजन का भी स्टेटमेंट सही है। अब रीजन का भी स्टेटमेंट करेक्ट है, assertion का भी स्टेटमेंट करेक्ट है, मतलब कि assertion करेक्ट है, रीजन करेक्ट है। अब हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि रीजन जो है वो assertion को करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है? सिंपल सा मतलब ये है कि जब ऑप्शन ए को टिक करते हैं, reason is correct, assertion is correct and reason is also the correct explanation of the assertion, इस कंडीशन को जब हम देखते हैं तो इस कंडीशन में हमें यह दिखाई देता है कि रीजन का जो स्टेटमेंट है वो assertion के बारे में बता रहा है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि अगर रीजन assertion को डायरेक्टली बता रहा है मतलब कि मेरा क्या है, ऑप्शन ए करेक्ट जाएगा। अब जब इस दोनों को जब हम समझ पा रहे हैं तो दोनों के समझने में हमको ये दिख रहा है कि कैटिनेशन तभी पॉसिबल है जब मैक्सिमम नंबर ऑफ compound बनेगा कैटिनेशन में, ये तभी पॉसिबल है जब स्मॉल साइज होगा एटम का, ठीक। और carbon के साथ ऐसा है कि carbon का साइज स्मॉल है, मतलब कि वो कैटिनेशन प्रॉपर्टी को ज्यादा शो करे। तो इस कंडीशन में हम साफ साफ दिख जाएगा कि जो रीजन है वो assertion को करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है और दोनों का स्टेटमेंट भी करेक्ट है। तो इस हिसाब से जब हम इसको बनाएंगे तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं assertion रीजन टाइप में। फर्स्ट स्टेटमेंट है carbon monoxide is extremely poisonous. ये एकदम सिंपल सा है कि carbon मोनोऑक्साइड जो है वो हाईली पॉइजनस गैस है। इसका एक बहुत शॉर्ट एक स्टोरी से हम समझाते हैं carbon मोनोऑक्साइड। हाल फिलहाल में एक न्यूज़ आया था कि एक कपल्स जो थे वो मनाली गए और मनाली में उन्होंने क्या किया, एक कमरे में उन्होंने आग जलाया, और चूंकि मनाली में बहुत ठंड होता है, कमरे में आग जलाया और आग जलाकर वो लोग सो गए। और सुबह में जब होटल मैनेजमेंट जब उनको नॉक करने के लिए, उठाने के लिए गई तो पता चला कि उनकी लाश वहां से निकली। ऐसा क्यों हो पाया?
इसका बस एक ही रीजन है कि जब उन्होंने कमरे को बंद कर दिया, मतलब ये कि बाहर से ऑक्सीजन का जो अमाउंट था वो क्या हुआ, एक्सेस अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन नहीं मिल पाया। एक्सेस अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन नहीं मिल पाया मतलब कि बर्निंग तो हो रहा था, लेकिन बर्निंग जो था वो कैसे हो रहा था, लैक ऑफ ऑक्सीजन में हो रहा था, लैक ऑफ ऑक्सीजन के प्रेजेंस में हो रहा था। जब लैक ऑफ ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जब बर्निंग हो रहा था तो मतलब ये कि वहां पर जो गैस बन रहा था बर्निंग के दौरान वो क्या था, carbon मोनोऑक्साइड था। मतलब ये कि उनकी जो डेथ हुई, उनकी डेथ का जो कारण था that was the carbon monoxide. You can conclude that it is highly poisonous gas. If you inhale the carbon monoxide in huge amount, that means you will really leads to the fatal death. तो ये this statement is correct, carbon monoxide जो वो एक्सट्रीमली पॉइजनस है, स्टेटमेंट करेक्ट है। Next one is carbon monoxide is formed by complete combustion of carbon. अब इस स्टेटमेंट को देखते हैं, मैंने अभी जो कहानी सुना है उसमें साफ साफ दिखा मैंने कि जब बर्निंग हुआ, बर्निंग में लैक ऑफ ऑक्सीजन हुआ, तो लैक ऑफ ऑक्सीजन की जब हम लोग बात करते हैं, लैक ऑफ ऑक्सीजन की बात करते हैं, तो लैक ऑफ ऑक्सीजन के केस में क्या होता है कि लैक ऑफ ऑक्सीजन का मतलब ये हुआ कि इनकम्प्लीट कंबशन हो रहा है। क्या हो रहा है, इनकम्प्लीट कंबशन हो रहा है। और जब इनकम्प्लीट कंबशन होगा तो इनकम्प्लीट कंबशन में क्या होगा कि carbon मोनोऑक्साइड जो होगा वो ज़्यादा अमाउंट में रिलीज करेगा, यानी carbon मोनोऑक्साइड ज़्यादा अमाउंट में रिलीज करेगा, मतलब कि वहां पर इनकम्प्लीट कंबशन हो रहा है। तो साफ साफ यहाँ पर लिख रहा है कि कंप्लीट कंबशन मतलब कि रीजन का जो स्टेटमेंट है वो गलत है, मतलब assertion सिर्फ और सिर्फ assertion सही है। तो इस हिसाब से ऑप्शन जो सी होगा assertion रीजन का वो करेक्ट जाएगा। That means the statement of assertion या you can say assertion is correct, reason is incorrect. Next question देखते हैं। CH3Cl is obtained from CH4 by the action of Cl2 in the presence of sunlight. मैं बार बार मैंने कहा, कल ही जो मेरा फर्स्ट वीडियो था उसमें मैंने यही कहा था कि सब्स्टिट्यूशन जो है it is very important. Substitution and addition reaction is very important because the whole chapter is revolving around the two reaction. First one is the substitution and second one is the addition reaction. और सब्स्टिट्यूशन में मैंने बताया था कि सब्स्टिट्यूशन में क्या होता है कि मीथेन है, मीथेन को Cl2 के साथ रिएक्ट करता है सनलाइट के प्रेजेंस में, तो क्या बनाता है, CH3Cl बनाता है। और ये जो CH3Cl है this is the result of substitution method, substitution reaction. That means कि assertion is correct, assertion साफ तौर पर स्टेटमेंट पता चल रहा है कि करेक्ट है। It is obtained by addition, no, it is obtained by substitution reaction. ये सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन से क्या होता है, ऑब्टेन्ड होता है। मतलब कि इससे ये पता चलता है कि ये जो रीजन का जो स्टेटमेंट है वो क्या है, इनकरेक्ट है assertion का स्टेटमेंट से। उस हिसाब से ये इसका भी आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Next question is assertion.
In esterification carboxylic acid and alcohol reacts in the presence of acid to give ester. अब आते हैं एस्टेरिफिकेशन को समझते हैं। एस्टेरिफिकेशन होता क्या है, नाम से ही पता चल रहा है, एस्टर प्लस फिकेशन मतलब formation of ester. What esterification is the formation of ester. और जब एस्टर जब बनता है तो जब एस्टर की बात करते हैं तो एस्टर जो है वो क्या है, एक स्वीट स्मेल वाला है। कैसा है? स्वीट स्मेल है। अब स्वीट स्मेल जो बनता है ये तभी पॉसिबल हो पाता है जब हम लोग कार्बोक्सिलिक एसिड का रिएक्शन करते हैं अल्कोहल के साथ। इसमें मैं एक और क्वेश्चन इंक्लूड करना चाहूंगा जो क्वेश्चन पूछा जा चुका है सीबीएसई के द्वारा, वो ये कि how can you identify the carboxylic acid. अगर कार्बोक्सिलिक एसिड के प्रेजेंस को आइडेंटिफाई करना है तो आइडेंटिफिकेशन के लिए एस्टेरिफिकेशन रिएक्शन जो वो इंपॉर्टेंट है। कार्बोक्सिलिक एसिड है, इसका हम लोग क्या करेंगे, अल्कोहल के साथ रिएक्शन कराएंगे तो क्या होगा, स्वीट स्मेल प्रोड्यूस करेगा, मतलब कि वो जो गिवन compound है वो क्या है, कार्बोक्सिलिक एसिड है। पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन इसी का जस्ट अपोजिट, अगर अल्कोहल दिया गया है, how can you identify the presence of alcohol, तो हम लोग इसको क्या करेंगे, कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ रिएक्शन कराएंगे, वापस ये स्वीट स्मेल देगा, मतलब कि फॉर्मेशन ऑफ एस्टर। मतलब एस्टर का जो फॉर्मेशन है वो कैसे हो रहा है, कार्बोक्सिलिक एसिड का अल्कोहल के साथ रिएक्शन होगा तो एस्टर का बनेगा, एस्टर का फॉर्मेशन होगा। That means the statement of assertion is correct. Now come to the statement of reason. Esterification is reverse of saponification. Esterification जो है वो सैपोनिफिकेशन का रिवर्स है। अब यहाँ पर सेकंड जो है वो सैपोनिफिकेशन है। सैपोनिफिकेशन को समझते हैं, formation of soap. Saponification is what? Formation of soap. This is the last topic of carbon and its compound. Carbon and its compound का ये बिल्कुल लास्ट वाला टॉपिक है जब हम लोग सैपोनिफिकेशन की बात करते हैं। सैपोनिफिकेशन जो है वहां पर जब हम लोग सोप एंड डिटर्जेंट पढ़ते हैं तो वहां पर सैपोनिफिकेशन देखते हैं, लेकिन saponification is what? It is the result of hydrogenation, and hydrogenation takes place with the addition reaction. मैंने कहा था बार बार घूम घूम कर जब भी हम चैप्टर को देखेंगे एडिशन और सब्स्टिट्यूशन ही दिखाई देगा। Saponification is the result of addition reaction, whereas the esterification is the result of carboxylic acid and the alcohol. Now come to the point that saponification is not the reverse, because esterification requires carboxylic acid and the alcohol, but hydrogenation requires what? Hydrogenation requires unsaturated hydrocarbon. Unsaturated hydrocarbon की जब बात करते हैं तो क्या होता है, सैपोनिफिकेशन बनता है, यानी अनसैचुरेटेड जब क्या होता है, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में बनता है तो सोप का फॉर्मेशन होता है। मतलब कि रीजन का स्टेटमेंट गलत है, assertion का स्टेटमेंट क्या है, सही है। Now come to the next question. जब हम लोग इस क्वेश्चन को देखते हैं, कहता है statement of assertion is isobutane is the isomer of C4H10। पहले आइसोमर को समझते हैं। आइसोमर किसको कहते हैं? आइसोमर का मतलब है same molecular formula, same molecular formula but different structural formula, different structure formula. जब हम लोग आइसोमर की बात करते हैं तो आइसोमर का मतलब क्या होता है? सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला होगा लेकिन डिफरेंट स्ट्रक्चर फार्मूला होगा। जैसे एग्जांपल के तौर पर हम ले सपोज हम लेते हैं C3H8, ठीक है, it is butane, sorry propane. अब प्रोपेन को देखते हैं तो प्रोपेन में क्या है, 3 carbon है, ठीक, 3 carbon है, 3 carbon को हम इस तरीके से क्या कर दिए, अरेंज कर दिए। अब इस 3 carbon को और मेरे पास कोई दूसरा तरीका नहीं है अरेंज करने का, हम यहाँ पर किसी carbon को उठाकर यहाँ पर रख दें या किसी carbon को उठाकर यहाँ पर रख दें, फिर भी स्ट्रक्चर में कोई डिफरेंस नहीं होगा क्योंकि ये एक लॉन्ग चेन बनाएगा, ठीक। लेकिन जब हम लोग C4H10 की बात करते हैं तो C4H10 को हम इस तरीके से एक लॉन्ग चेन के फॉर्म में देखते हैं, मतलब कि सब में हाइड्रोजन ऐड कर दें, ठीक, हमने सब में हाइड्रोजन ऐड कर दिया, मतलब कि 4 carbon है और सब में एक एक हाइड्रोजन है। Now come to the another structure that is 3 carbon and first one is the CH3। Second number carbon पर हमने क्या किया, CH3 को ऐड कर दिया है, ठीक। सेकंड में हमने क्या किया, सेकंड नंबर carbon में हमने CH3 add कर दिया है। अब इस स्ट्रक्चर को अगर हम देखें तो इस स्ट्रक्चर में क्या दिख रहा है, carbon 4 है, number of carbon is 4 and number of hydrogen is 10 and this is the formula of butane. Formula butane का ही है लेकिन दोनों के स्ट्रक्चर में क्या हो रहा है, डिफरेंसेस दिख रहा है। ऐसे स्ट्रक्चर को हम लोग क्या बोलते हैं, ऐसे कंडीशन में जब हमको स्ट्रक्चर दिखता है तो इसको हम लोग कहते हैं आइसोमर। मतलब कि मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है लेकिन स्ट्रक्चर फार्मूला क्या है, डिफरेंस है। इसका अगर आईयूपैक नेम देखेंगे तो इसका आईयूपैक नेम हो जाएगा 2 मिथाइल प्रोपेन। क्या हो जाएगा, 2 मिथाइल प्रोपेन। लेकिन जब हम लोग क्या करते हैं, इसको देखते हैं, ये इसका आईयूपैक नेम हो गया और इसका अगर आईयूपैक नेम देखेंगे तो इसको हम लोग सिंपली कहेंगे ब्यूटेन, ठीक। और इसका इसका दूसरा नाम जो है वो क्या है, आइसोब्यूटेन है। मतलब कि 2 मिथाइल प्रोपेन को हम लोग क्या कहते हैं, आइसोब्यूटेन भी कहते हैं। तो साफ साफ दिख रहा है मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है लेकिन स्ट्रक्चर क्या है, डिफरेंट है। जब मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होता है और स्ट्रक्चर डिफरेंट होता है तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, आइसोमर कहते हैं। मतलब ये कि assertion का जो स्टेटमेंट है वो क्या है, करेक्ट है। Now come to the statement of reason. Isobutane has 4 carbon and 10 hydrogen atom. साफ साफ दिख रहा है, अभी हमने जो स्ट्रक्चर देखा उसमें क्या था कि 3-4 carbon है और 10 हाइड्रोजन है। तो ये जो रीजन है वो भी क्या है, वो सही है। और जब रीजन का स्टेटमेंट करेक्ट है, और रीजन का स्टेटमेंट किस चीज को बता रहा है, आइसोमर के बारे में बता रहा है, मतलब कि रीजन जो है वो assertion को करेक्टली एक्सप्लेन करे, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। Now come to the another question. This is the statement of assertion is C3H8 and C4H10 are the successive member of homologous series. कल की क्लास में हम लोगों ने होमोलोगस सीरीज देखा था। होमोलोगस सीरीज ऑफ मीथेन कहता है C3H8 and C4H10 are the successive member of homologous series of methane. Methane का सक्सेसिव होमोलोगस सीरीज है। तो मीथेन का पहले हम लोग स्ट्रक्चर देखते हैं। मीथेन का स्ट्रक्चर होता है CH4। The structure of methane is CH4, और CH4 methane का स्ट्रक्चर है। और मीथेन को जब हम लोग बढ़ते हैं तो सबसे पहले आता है मीथेन में CH4 आता है, फिर उसके बाद C2H6 आता है, फिर C3H8 आता है और फिर C4H10 आता है। और मैंने कल होमोलोगस सीरीज के बारे में बताया था कि होमोलोगस सीरीज जो होता है वो CH2 से क्या होता है, वैरी करता है। अब मीथेन के ग्रुप में ही क्या है, ये प्रोपेन भी है और ब्यूटेन भी है। मतलब कि अगर इसको अगर देखा जाए, मैंने जो कल मेथड बताया था कि C4H10 है और C3H8 है, अगर इन दोनों में कितना का डिफरेंस होगा, CH2 का होगा, मतलब कि वो होमोलोगस सीरीज को फॉलो करता है। तो अगर इन दोनों को सब्सट्रैक्ट करेंगे तो इसमें नंबर ऑफ carbon 4 और इसमें नंबर ऑफ हाइड्रोजन 10, इसमें नंबर ऑफ carbon 3, इसमें नंबर ऑफ हाइड्रोजन 8। अगर इन दोनों में नंबर ऑफ carbon सब्सट्रैक्ट करेंगे तो you will get 1 carbon, and if you subtract 10 hydrogen to the 8 hydrogen you will get number of hydrogen as 2। मतलब कि अगर इसको देखें तो it is giving you CH2, that means it is following the homologous series, that means the statement of assertion is correct. Now come to the statement of reason. Any two successive member in a homologous series differ in their molecular formula by CH3 unit. That is the wrong statement. How can we say that? Means कल हम लोग होमोलोगस सीरीज में देखे थे कि CH2 का होता है और अभी भी देख रहे हैं कि डिफरेंस कितना हो रहा है, CH2 का हो रहा है, मतलब कि CH3 का डिफरेंस नहीं होगा, मतलब कि रीजन का स्टेटमेंट गलत है, the statement of assertion is correct. इसका आंसर हो जाएगा option C. This one is the last question of this session. The statement of assertion is carbon compounds can form chain, branched and ring structure. Carbon compound जो है वो चेन बनाते हैं, ब्रांच बनाते हैं, रिंग स्ट्रक्चर बनाते हैं, और that is the reason, यही एक कारण है because of the isomer. Isomer जो है वो एक ऐसा प्रॉपर्टी जिसकी वजह से क्या हो रहा है, carbon जो है वो अलग अलग स्ट्रक्चर को फॉर्म कर रहा है और अलग अलग स्ट्रक्चर को फॉर्म कर रहा है, जिसकी वजह से न्यूमरस नंबर ऑफ carbon के जो कंपाउंड्स हैं वो हमें देखने को मिलता है। तो assertion का जो स्टेटमेंट है वो करेक्ट है। हमको पता है carbon ब्रांच चेन भी बनाता है, रिंग चेन भी बनाता है, लॉन्ग चेन भी बनाता है, ठीक। Carbon exhibits the property of catenation, और carbon जो है वो ऐसा क्यों कर पाता है कैटिनेशन प्रॉपर्टी से। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन assertion रीजन का जो था आज का, उसमें मैंने कैटिनेशन बताया कि कैटिनेशन में क्या एलिमेंट जो है वो आपस में क्या हो रहे हैं, कंबाइंड कर रहे हैं, और एलिमेंट आपस में कंबाइंड करके क्या कर रहे हैं, compound बनाते हैं, तो उसको हम लोग कैटिनेशन कहते हैं। और चेन बनाने की पॉसिबिलिटी या ब्रांच चेन बनाने की पॉसिबिलिटी, रिंग चेन बनाने की पॉसिबिलिटी तभी है जब वो कैटिनेशन प्रॉपर्टी को शो करता है। जैसे सल्फर का आप लोगों ने देखा होगा कि सल्फर जो है वो आपस में कंबाइंड करता है, S8 का जो है आप लोग रिंग स्ट्रक्चर भी बनाते होंगे, क्राउन स्ट्रक्चर भी बनाते होंगे। तो जो रिंग स्ट्रक्चर या क्राउन स्ट्रक्चर हम बनाते हैं वो because of the catenation property of the sulphur. तो carbon जो है यहाँ पर वो ब्रांच चेन बना रहा है या रिंग चेन बना रहा है because of the catenation property. मतलब कि रीजन का तो स्टेटमेंट साफ साफ पता है कि करेक्ट है, हम इसको रिलेट करने के लिए ये समझा रहे हैं कि कैटिनेशन प्रॉपर्टी की वजह से क्या हो रहा है, ब्रांच और रिंग बन रहा है। मतलब कि रीजन जो है वो assertion को क्या कर रहा है, करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है, और जब ये करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है तो मतलब ये कि इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। आज का सेशन यहीं पर समाप्त होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और जिन भी बच्चों को ये चाहिए कि आपको इस तरीके का और भी ऑब्जेक्टिव टाइप्स वीडियो मिले जिससे आपके चैप्टर्स कवर हो जाएं, चैप्टर्स का क्विक रिवीजन हो जाएगा आपका, इनको कंप्लीट करने के साथ साथ आप क्वेश्चंस भी देख पाएंगे और चैप्टर्स भी कंप्लीट होगा आपके साथ साथ, आपका चैप्टर का क्विक रिवीजन हो जाएगा बहुत कम टाइम में। तो आप मुझे मेल कर सकते हैं surkhabfarooqui916@gmail.com पे। आप सिर्फ और सिर्फ सब्जेक्ट मेंशन कर दें कि सर मुझे ये सब्जेक्ट में इस चैप्टर को पढ़ना है, इस चैप्टर के क्वेश्चन को आप कवर कर दीजिए, मैं उस पर्टिकुलर चैप्टर पर वीडियो बनाकर आपसे नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा। Thank you.